इस्वर्दाजी आवाज नहीं आ रही भाई यह हो संगवाद में आप बैठे तो दिख रहे हैं मायक भी आपके हाथ में हो डाक्ते सीता सर्माजी भी आपके बगर में बैठे हैं लेकिन मायक साइद बंद है कोई अरे अब आपकी भी आ रही सर कैसे आप आसरवाद है आपके पास सट्रा एककड़े सर सिंचित कितनी या सिंचित कितनी मैंसे घुसंगाबाद में पूछना वेकारी है क्योंकि सब्सक्राइए पूरी सिंचित है जी सर अज़र मैं यह पूछ चाहता हूं आपको जी किसान कल्यान और किरसी विभाग से आपको कौन-कौन सी सहायता किसकिस योजना की सहायता पराप्त हुए तो चना भी मैंने अनुदान से लिया आथा जिसका मुझे आदा पेशा पूरा हुँए तीन अधार रुपें बापीस मिले थे जा किसान सब माने निदी मिली की नहीं मिली है ना जब और मुख मंत्री किसान कर लियान योजना के सर्व वो भी मिली है तो योजना यह जिनका लाब बिल रहा है अब मैं एक बात कमल बड़े जोड सोर से कह रहे तो किसी मंत्री जी मूंग की बात इमानदारी से दिल पे हाथ रख के बता ना मूंग उपारजन से लाब क्या हुआ है कि अगर उपारजन नहीं होता तो क्या होता और हुआ है तो क्या फायदा हुआ है स्थे बार कि पिछले बार किनी कारणों से नहीं हो पाया था सीधे-सीधे वो मूंग पिछले बार साड़े तीन-चार जार भी कि थी और आज आपके आसिरवास से मानने क्रशी मंत्री जी के आपको किता हुआ को मिला कि मैंने को सीधे-सीधे मांगे चलिए कि मैंने बाहर अभी सर आपके आसिरवास से मेरा 110 बोरा मूंग तो मैंने 40 बोरा सोसाइटी में तुलवाया तो उसका मुझे 2,87,000 और 15 दिन के अंदर अंदर पेमेंट भी आगया और वही मैंने मंदी में तो यह 7,100,96 रूपे साथ कमल हिसाब में बहुत तेज है किसानों के 1,25,000 का लाव लेकिन कड़की में यह फैसला हुआ है तो नरेंज सिंग जी हम बैठे हैं उनने भी मदद की और कुछ हमको जेव से निकालना करादा पड़ा जेव डीली करनी पड़ी लेकिन किसानों के पास पैसा गया है मैं बहुत बढ़ाई देता हूं और एक बात के लिए और धन्यवाद के ना चाहूंगा आपको सब कह दीजिए और आप भाजपा सरकार को भी पिछले वाद बार्स 2018 का बेंग की जो भी गड़बड़ी रही हो उसके कारण कुछ किसानों का जिसमें में भ मिले हैं सर आप देखो कितनी गड़बर सरवर 15 महिना में हो गई थी कई किसानों के नाम ही उड़ा दी उसमें में भी हूं सर उसमें आप भी हो तो आपको आपको उन पो गुस्ता नहीं आता जा आता है ने सर कई फसल भी मायोजना का प्रीमियों भी जमा नहीं किया था मैं आपको बहुत बढ़ाई देता हूं हम लोग दिड़ संकर्प थे प्रधान मंत्री जी के नित्रत में हमारे किसानों के कल्यान में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे विजय पाल जी आपके साथ बैठें हमारे संडे रभी वार के दिन भी सर्प बैंक को ऊपन कराके जो पंजी अंद के लिए भीमा की आखरी तारिक थी तो बैंक संडे को भी खुलवा के तो रजिस्ट्रेशन करवाया दा संडे हो या मंडे भारती जन्ता पार्टी की सरकार चिंता मत करो आपको बहुत बहुत बदाई बहुत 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 अन्यवाद अब मैं आमतित कर रही हूं विदीशा के क्रिशक श्री विपिंद्र पाठी जी को विपिंजी नमसकार नमसकार सर जैहिंद जैहिंद विप पिंट्र पाटी हूं, सर मैंने वेस्ट पराली जो हम धान का पैरा बोलते हैं, जिसकी वज़े से बहुत अभी पॉलूशन हो रहा है, वायू प्रदूशन, इस्पेशली विंटर सीजन में, उस पराली से बायो डीजल के निर्मान का प्लांट आपके संदर डीरी के पास में पागरी गाओं में लगाया है, तो उसे करीब हम दो टन पराली से करीब चार सो लीटर बायो डीजल का निर्मान प्रतिदिन करना हैं सर्थ, बहुत बधाई मैं आपको देता हूं, पराली अगर जलाते हैं, तो क्या-क्या नुकसान होता है, यह भी आप बताइंगे? सर्लास सब्सक्राइब के लिये ही हमने इस प्रोजेक्ट की टेकनॉलोजी डेफलाप की है, और पराली से बायो फ्यूल का निर्मान का प्लांट लगा है आप ताली वजा की फिर स्वागत केजएए पराली मतलब अपनी बहासा में कहें तो नर्वाई इस तरफ जादे तर नर्वाई बोलते हैं ग्याओं की भी नर्वाई वर्दान की भी और यह हम जलाते हैं तो वो तो जले ही जाती है दुआ प्रोडूसर और फैलाता है तो आपने यह जो नर्वाई है या पराली है किसानो से खरीदी होगी कैसे प्राप्त करते हैं आप यह सर इसी सीजन में यह प्लांट कम्प्लीट हुआ तो इस सीजन से हम किसानों से कि यह नर्वाई करीब पंद्रा सो रुपए प्रती टन करीदने का प्लान कर रहे हैं तो जैसी दान की घटाई शिरो होगी हम प्रशी भाग विदीशा के साथ मिलके उसका बंच बनाके हम अपने प्लांट ले जाएंगे जिससे हम बायो फ्यूल का निर्माट करेंगे और उस बायो फ्यूल को अधिक प्रोसेस करके उसे बायो डीजल और बायो पेट्रोल का भी निर्माट करेंगे जो की करीब 20 से 30 रुपए पर लीटर सस्ता किसानों को ही अपलब कराएंगे जा आप पंद्रा सो रुपए प्रती टन खरीदेंगे मतलब प्रती कुंटल अगर देख और लो डेर सो रुपए कुंटल और बनेगा उससे क्या बायो फूल डीजल और पेट्रोल की जगी जो इस्तेमाल होगा वो भी डीजल पेट्रोल से सस्ता होगा और इसलिए तेजी से मदपनेस को इस दिसा में बढ़ना चीए जैसा प्लांट अभी विपिंजी ने लगाया है हम लोग और को सस करेंगे कैसा प्लांट और मदपनेस की धरती पर लगे और हमारी नर्वाई हमको जलाना ना पड़े बलके बेंच के और भी उससे लाव हम कमाएं और परियावरन को भी बचा पाएं आपको भी बहुत-बहुत बधाई धन्यवाद बहुत-बहुत- बढ़ियावुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बह तो यह तीसरी फसल थी आप अपनी खेती में तीन फसल लेते हो कि दो तो आपकी एक स्वेवीन हो गई एक मूंग हो गई और एक ग्यहूं या और कुछ ग्यहूं या चना अब आप बताव प्रधान मंत्री जी जो कहते हैं किसानों की आय दुगनी करनी है आपने तीसरी फसल लेना भी सुरू कर दी तो आपकी आमदानी बड़ी कि नहीं बड़ी बिल्कुल बड़ी साथ बिल्कुल बड़ी बिल्कुल बड़ी अब आप देखिए कई बार लो तूनी चोगनी हो गई कितनी हो गई तूनी चोड़कर चोगनी हो गई इमानदारी से ब आई दूगनी करनी है आई दूगनी कैसे होगी तरीका यहिए अब सिचाई की व्यवस्ता करो और ये बाबूलापि जी इस बाट के उधारन है कि प्रदान मंस्ती जो कह रहे है वो करके भी तिका रहे है बावुलाल जी मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ चुंकि सारे चार बजे से मानिख केंदरी किर्शी मंतरी जी के साथ हमारी दल्लब भबन में बैठक भी है इसलिए जादा समय ने लूँगा भाई आसीश जी भी यहां बैठे हैं मैंने देखा विल्सा में हरी सप्रे जी और राकेश जी और तोरण सिंगी वगिरा सब्थे चुकि समय की सीमा है इसलिए मैं बावुलाल जी और पूरी टीम को बहुत बधाई देते हुए हमारे संबाद के कायरिकम को समाप्त करता हूँ और मैं थोड़ी सी संशिप्त चर्चा आप से करूँगा मंज पर विराजमान हमारे केंद्री किर्शी मंतरी और सच मुझ मैं यह अंतरा आत्मा से कह रहा हूँ है दिल से मैं घहरा हूँ कि मदप देश के इस बेटे ने अपनी कर्मठता से मदप देश का नाम पूरे हिंदुस्तान में रोसन किया है प्रदान मंतरी जी के नित्रत्व में जिस समझदारी के साथ गहराई के साथ गंभीरता के साथ समवेदन सीर्था के साथ सूज वूज के साथ और नरेंज सिंगी ऐसे हैं कि गुस्ता उनको कभी आते ही नहीं है जिस भैंग से वो सरकार चला रहा है वो अद्भूत है उनका एक बाद ताली बजा के स्वाज़त कीजिए हमारे छोटे से अन्रोज पर वो इसकारिकम में पधा रहे हैं हमारे किर्सी मंत्री युवा करमठ ओजस्वी और सच मुझ में वो खेती और किसानी में बैसे ही फिटे जैसे अंगूठी में नगी ना भाई कमल पतेल जी हमारे पूर्व किर्सी मंत्री आधनी रामकृष्विक उसमारिया जी अजीत केसरी जी सेलंडि सिंग जी हमारे वरिश्ट विदायक भाई अस्पाल सिसोद्या जी पारग जी पाल्टी के महमंतरी रणवीर जी प्रणाध भारती जी राहूल जी मोर्चे के अद्धेक्ष दर्सन सिंग चौधरी जी बहन अर्चना जी और पूरे प्रदेश में आज मेरे साथी उपस्थित मंत्री गण विधायक साथी गण सभी जन्पृति धी गण मेरे प्रिये बहनों और भाईयों अभी विस्तार से कई बातें आदर्णी नरेंदर सिंग जी ने आपके समक्ष रखी और कमल जी ने भी मद्ध देश में भारती जंता पालिटी की सरकार हम लोग जो प्रियतने कर रहे हैं उसका विवरण और जानका सारी गहराई से थी देखिए प्रधान मंत्री जी के जन्म दिन 17 सितंबर से हैं साथ अक्टूबर तक अने को क्योंकि ये बात सही कहीं कमल जी ने कि उनके गवर्नेंस के 20 साल पूरे हो रहे हैं तेरा गुजरात के मुख मंत्री के रूप में और साथ प्रधान मंत्री के गॉर्नेंस के हेट के रूप में 20 साल पूरा होने पे हम कई कल्याकारी जन्दा को दें विकास के कारीकम जन्दा को समर्पिद करें और सुराज की जो हमारी कल्पनाय है अच्छा राज उसके माद्धम से भी हम जन्ता को लाभानवित करें प्रधान मंत्री जी आज अमेरिका में है भारत माता का ये बेटा पूरी दुनिया को सेयुक्त राष्ट संगी के माद्धम से भी भारत का संदेश देंगे और दुनिया भर में अपनी अतन्त प्रभावसाली उपस्थती दर्जी करके दुनिया को दिसा दिखाने का काम करेंगे लेकिन हमारे देश के कुछ निता है वो जब तक प्रधान मंत्री जी को सवेर उठके पानी पीपी के गाली नहीं दे लेते तब तक उनको चैन की सांस ही नहीं आती रात में नींदे नहीं आती सपने में भी मोधी मो गज्का दंदा बनाना है अ कि आए कैसे दगनी करनाए और कैसे दुगनी होकी वाई कुछ उपाय करने पड़ें पांच उपाए एक उत्पाधन बढ़ाना पड़ेगा दूसरे उत्पादन की लागत घटानी पड़ेगी तीसरे किसान जो चीज पैदा करे उसका ठीक दाम उसको देना पड़ेगा चौधा अगर किसान की फसलों को नुकसान हो जाए तो नुकसान की भरपाई करनी पड़ेगी और पांचवा किसी का बिवधी करन करना पड़ेगा केवल एक फसल लेने से काम नहीं चलेगा उसमें बिवधता लानी पड़ेगी ये पांच उपाए और वह संचिप में मैं आपको बता रहूं उन पांच उपाएओं उपे नंबर एक उद्पादन बढ़ाना अब तुलना करके देख लो जब तिक गीर आजा थे बीच में कमल भाईया ये कमल नहीं ये तो भाईया है अपने प्यारा आप बताओ क्या किया आप याद किजिए किसी ने सवाल किया था कौन बिधान सभा में नर्मदा जी के पानी को लिफ्ट करके मालवा लाया जाए और शिप्रा में जोड़ा जाए तो उस समय के मुखमंत्री ने का था दिगी राजाने इंपासेविल आगलों जैसी बात करते हैं हो ये नहीं सकता तेज सिंग सेंदब जी ने पूछा था बोले हो जी नहीं सकता बेकार की बात अब तुम एक्छे ही सकती नहीं थी तुमने कौसस ही नहीं कि अरे जाए चाह होती महरा को निकलना पड़ता हम बने मुखमंत्री और हमने बुलाया अधिकारियों को और कहा के नर्मदा जी का पानी चिपरा में लाना है बात बोई आई कि साथ वो मालव अपलोट ऊपर है नर्मदा जी नीचे है पानी के ऐसे आएगा अरे हमने का मोटर सा खीच खाज का पाइप लाइन में भर बरा के लिए आओ मैं यह को आजाएगा उपर उसमें कुन से बड़ी बैट अब टज्वीज लगानी पड़ती है नहीं आए तक पंप लगा के खीचो पानी खीचा छपरा जी में आगया खीचा गंभीर जी में आगया काली सिंद में ला रहे हैं पारवती में ला रहे दिखा अगर तलब हो तो हो जाता है और मुझे कहते हूं खुशी है कांग्रेस के राजा नवाब अंग्रेज कांग्रेस सब की सरकारों का अगर सिचाई का योगदान पूरा जोड़ने तो साले साथ लाख हेक्टर में सिचाई हुई थी और आज मैं गर्व के साथ कहता हूँ लगवग 42 लाख हेक्टर जमीन में सिचाई की विवस्था भारती जनता पारिटी की सरकार में अब कही जले हर्दा जैसे ऐसे हो रहा है जाने लगवग 100 परसेंट वो मोरन गुंजाल कुन सी है अपनी एक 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 कहां से पानी आ सकता है अब वन के घाता खंडवा जले मैं आभी घरकों जाने वाला हूँ अब हचके चके लोग मांग करते पानी जाए बिन पानी खेती हो देश वीज लगानी पड़ती है अब खेती में सिचाई होगी तो बताओ उत्पादन बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा उत्पादन बढ़ेगा अच्छे भी जो कांजाम किया उत्पादन बढ़ा अच्छे भी जो कांजाम किया उत्पादन बढ़ा समय पे खाद जाए बीज जाए इसकी कौसिस करते हैं उत्पादन बढ़ता है नविस्तार में नहीं मंत्री जी मदक देश के मक्ह मंत्री और प्रधान मंत्री जी का असीरबाद लेके हम लोगों ने समझोता कर लिया है आठ लाग हेक्टर जमीन में फिर से चाहिए हो जाएगी तो दीरे दीरे हमारी कौसस यह है कि हम किसान की खेती को पूरी तरह सिंचित कर दें उत्पादन ब आप बताओ जीरो परसेंट ब्याज और मारत चौदा परसेंट ब्याज अब चौदा परसेंट ब्याज पे करजा लोगे तो लागत बढ़ेगी जीरो परसेंट पे लोगे तो लागत घटेगी बताओ घटेगी कि नहीं घटेगी एक नहीं ऐसे अनेकों उपाएगे हैं जो बड़ी हुई कीमत है वो केंडर सरकार अपने खजाने से पईसा भरेगी किसानों को बारा सो रुपया में ही डी एपी की बोरी मिलेगी लाकत घड़ कही नहीं तो बढ़ जाती एक नहीं अनेकों पाएं खेती की पंधतियां बतल तो श्रीप पंधती प्या जाओ बीच कम लगेगा लाकत घड़ जाएगी स्वाइल हेल्थ कार्ट बना के दे दो तो जितने औरवरक की जगवत उतने ही डालेंगे लाकत घड़ जाएगी तो दूसरा उपाए हम लोग कर रहे है लागत घटाने का तीसरी बात उत पादन का ठीक दाम देना जब कांग्रेस के राज को याद कर लो कभी समर्थन मूल पर पूरी खरीद हुई है क्या इमानदारी से बता ना जब उनकी राज होता था जा गया कर नाम मातली करकर आके और अपने समेटे दुकान और निकल लिए अब बताओ करोना काल में दो-दो बार जब अपनी रभी की फसल आई एक बार हमने एक करोड उन-तीस लाख मीटिक तन गयों खरीदा और दूसरे साल एक करोड तीस लाख मीटिक तन गयों खरीद के रिकार्ड बना दिया पंजाब पीछे छोड़ दिया कि कटना करता था करोना जोंग कारोना में और मैं उनकों भी शुषप्रत के सिमनत्ति करता हूं करोना में आधरणी नरेच सिंग जी कई विचारे खरीदि करने वालों ने अपने प्राण तक दे दिये सहकार ता विभाग के हो चाहे और विभाग के हमारे जो कर्मचारी लगे थे हममाल लगे थे कितना कटिन समय था लेकिन इतने कटिन समय में भी हमने खरीदी नहीं रुपने दी क्योंकि यागर यह मिनिमम सपोर्ट प्राइज पर नहीं खरीदते तो वह हाल होता कि दो हजार का चौदा सो बिक्ता पंदा सो बिक्ता और इसलिए हमने का जान हते ली पर रख्या भी खरेदी करेंगे अब इसके वाद मूं का मामला कमल जी ने विस्तार के साथ बताया मैं बहुत विस्तार में नहीं जाऊंगा अब ये फैसला नहीं करते हम लोग तो 3-4,000 रुपया हाप ही के रहे हैं 4-4,000 रुपया बिक्ता अब सरकार के खजाने से पैसा गया इसमे कोई तो मत नहीं केंद सरकार के खजाने से भी गया और मदपतेश सरकार के खजाने से भी गया अब ये बात तो आएगी जब पैसा जाता तो बित्त मंत्राले वेचेन हो जाता कांसला और कड़की भी बहुत है मैं आफ सो छुपाता नहीं हूं क्योंगी 16-17 महीना में से 8 महीना तो सब कुछ ब कर देंगे सब्सक्रान करेंगे सब्सक्राइव जरूटब है कर देंगे लेकिन उसना व्य भी डिंख तो लेते हैं मैं चैनुर्व सीमा तक मूँ घरी देंगे अब ये जल फेरेकिं क्याद अब देना है कमल जी ने विस्तार से बताया मैं उसपे विस्तार से नहीं जा रहा तो सही दाम दे दो तो आये पड़ेगी और अगर खराब हो जाए अब बताओ कमल ना जी जब आपको दे दो यार इदर उदर से बस ट्वीट फटकारते रहते हो लिली में बैठे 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 ट्वीट और सवाल करते रहते हैं हमें ये बताओ दिग्जी राजा सहित सब मिलके तुम के तुम केवल एक बात बता दो 2019 का अधारा का तुमने भसल बीमा योजना का प्रीमियम क्यों जमा नहीं किया और ये कई सवाल का जबाब देटो अगर हित ऐसी थे तो प्रीमियम तो जमा करते हैं प्रीमियम इनरेंसिंग की जमा नहीं किया और किसान का पूरा का पूरा पैसा एक नहीं पैसा नहीं मिलता पूरा का पूरा पैसा डूब जाता करोना की कड़की के समय आते ही एक हदे के अंदर 22 करोड़ रुपया जमा كशां के खाते में जमा कर रह दूसरी साल का बिपूरा करके जेहिसा कमल बता रहे थे 9 ल करोड़ रुपया से ज्याद किसां के खाते में डाला भार्ती जंता प्रड़ी की सरकार ने डाला कॉंग्रिस होती तो ये खाई जाते वहीजाए फैसा गायब हो जाता है आज उसके विस्थार में नहीं जा रहा है आब अब बताये प्रधान मंत्री किसान सम्मान थी और मुक्त मंत्री किसान का ल्यान नहीं क्या है यह कोई नही 43 का यहする कि यार छोटा किसान देखो बड़े किसान की आप छोड़ 200 एकर 200 एकर जमीन है उसको 10,000 रुपया उतनी बड़ी रखम नहीं लगती लेकिन जैसा अंदरेन सिंग जी बता रहे थे 85% किसान तो छोटे ही है अब ये छोटे किसान को 10,000 रुपया साल 6,000 प्रधान मंद्री जी क और हम भी चोथी बार बनें तो दिल ने कहा कि चोथी बार बनाए काय को चुकरा है मच चुकरा है चुहाएं 4,000 तू भी डाल ले तो चार करके 10,000 कर देए अब ये 10,000 की रासी आड़े वकत में कितनी काम आती है आप कल्प ना कर सकते हैं छोटे-छोटे किसानों के लिए और इसलिए ऐसे एक नहीं अनों को योजना है नुकसान हो जाए तो पैसा दे दो ऐसा पैसा मिल जाए तो लाकत घड़ जाए आड़े वकत में काम आ जाए तो यही तो किसान की आमदानी बढ़ाने के तरीका है और एक चीज़ जो प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि भई एक एक फसल मत बो मैं आज यह ज़िए जरूर वद्धप देश मैं अपने किसान भाईयों बहनों से करना चाहूं आपन भी एक बार प्रह कर ले तो सोया बीन बोना है तो फिर फसल में कई सालों से खेत में फसल ही नहीं बदल रहा है दैसोया बीन दैसोया बीन अब एक यही ए फसल भो उसके दो कारण थे एक कारण तो यह ता कि एक अगर खराब ही तो पूरी की पूरी निपड़ जाएगी ये नही की आज जाए और दूसरे फसल का चक्र। बहुत है उनकी पूरती हो जाती थी अब हम अगर बिविदी करण नहीं करेंगे फसल चक्र नहीं बदलेंगे एक एक फसल वोईगे तो उससे घाटा होता है अब कही ज़िए के चल गया धान और गया हूं तो दे धान दे गया हूं मेरा ये कहना है कि हमको फसल के चक्र में भी उलट पलट करते रहना चाहिए ये जमीन के स्वास्ट के लिए बहुत जरूरी है नमबर एक नमबर दो हम जिन चीजों की कम ही है देश में मैं आज बहुत विस्तार में नहीं जा रहा है अब नरें सिंग जी कह रहे थे कि अच्छतर हजार करोल किते का तेल मंगाते हैं हम बाहर से अब हम आइल सीट जिसको कहते हैं तिलहन की फसल उस पर भी जोर दे सकते हैं दलहन की फसल पर जोर दे सकते हैं फिर प्रदान मंत्री जीने तो फूलों की खेती फलों की खेती सब्जियों की खेती यौजदी खेती मदु मक्की पालन देर सारे विकल किर्सी वान की तो हमको थोड़ा-थोड़ा बदलने की कोशिस भी करनी चाहिए तो उस दिस हमें जरूर हम गंभीरता के साथ सोचें और इस बार जब करोना नहीं आये तो कमल जी वहम किसी महुतसम मनाते थे काउं गाउं में किसी रत जाएं वेग जाने के जाएं किसानों से चर्चा बाचीद करें और थोड़ा चर्चा करके क्या बहतर हो सकता है उस बात को हम पहुँचाने का प्यास करें उस दिसा में हम जरूर सोचें काफी समय हो गया है और जैसा मैंने बताए कि बाकी भी अभी क किसानों की तरफसे तुम जी हो हजारों, साल और बहतर काम करके देश को परमवयभब के सिख़त पर पहुंचाते रहें. और किसानों को पूरी तरह से आस्वस्थ करते हैं. यह टीम केंद्री किर्शी मंतरी जी हो, कमल जी हो, मानी प्रधान मंतरी जी के नित्रतुम में, किसानों के कल्याण में, भारती जनता पालिटी मदपदेश की सरकार, कोई कसर नहीं छोड़ेगी, कदम से कदम और कंदे से कंदा मिला के साथ चलेंगे, हम भी आगया बढ़ाएंगे, प्रधेश को भी आगया बढ़ाएंगे, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, मानने मुख्यमंतरी जी, मानने मुख्यमंतरी जी को हम ही बताना चाहते हैं, कि इफको द्वारा नवीन तक्निक द्वारा नैनो यूरिया उत्पाद विक्सित किया गया है नैनो यूरिया के उक्रुशकों के बीच प्रसार है तू इवकों के प्रतिनिधी मानने मुख्य मंत्री जी को प्रतिकात्मक रूप से नैनो यूरिया भेट करना चाहते हैं यहां पर नेनो यूरिया के उत्पाद माननी मुख्य मंतरी जी को माननी केंद्रिय मंतरी जी को बेट के जा रहे हैं इफको के द्वारा यह मैं केवल आप से निवेदन कर रहा हूं पूरे मदब देश के किसानों से यहां जो हैं उनको नेनो यूरिया है यह तरल अब यह अपन यूरिया इसे छड़क के ठैकते हैं तो उसमें पूरा फसल में नहीं जाता है ग्याहू वह या दूसरी दान की फसल हो बहुत सा जमीन में पढ़के वेस्ट हो जाता है लेकिन यह नेनो यूरिया यह तरल है मतलब इसका इस्प्रे करते हैं इस्प्रे तो आपको दिया है इसका इस्प्रे एक तो यह सस्ता है दस परसेंट उस यूरिया से और इस्प्रे करने से जितना आपको छिड़क क्या आप लगते हैं उससे ये बहुत कम लगता है तो कीमत भी बहुत कम पड़ती है केवल आप एक एकड़ में कितना है इसको एक जो बोरी है एक बैक के बराबर ये चोटी सी बोतल और फाइदा डबल तो ये मैं समझता हूं कि हम सब के लिए किसानों के लिए बहुत उपयोगी है और इसलिए मैं निवेदन करना चाहता हूं कि हम नेनो यूरिया का जितना उपलब्दता है उतना निश्चित तोर पर उसका उपयोग करें और धीरे धीरे पूरी तरह से इस पर हम चले जाएंग अब ये एक बार एक बार सब नेनो यूडिया का परिचार कर दो भया अब ये नेनो ही डालेंगे ना जित्ती होती तो डालो यार और भागी मिले तो बोर मंग बालो इसी का प्रिचार करेंगा अब माननी मुख्य मंद्री महोदै और माननी केंडरी मंद्री महोदै जिके कर कम लोग के द्वारा हित्वराईयों को इसमंच पर लाफ लित्रंट किया जाएका यह एक बात और मैं बता रहा हूं कि वो जो दानेदार यूरिया है सबसिटी दे के भी 266 रुपया का पड़ता है और इस पे एक पईसा सबसिटी नहीं है और यह 240 रुपया ही की पड़ती है और इसको डालने में फाइदा है और जो इस प्रे करके दुगनी जमीन पे हम इस प्रे कर सकते हैं बहुत बहुत आनिवाद अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि अब माननी मुख्यमंत्री महोदे और माननि केंदरी मंत्री मावदय जी के करकमलोद्वारा, इतिग्राईयों को इस मंच पर लाब वितरण किया जाएगा सरवपृथम, करषी अधोस रचना निधी अंतरगत स्वीक्रित राशी के चेक का वितरण किया जाएगा, इसमें मैं सर्वर प्रथम बुलाना चाहूंगी श्री श्रीवा मगरवाल जिला होशंगाबाद का AIF के अंदरगत पैकेजिंग यूनिट का 1.5 करोड का प्रस्ताव सिक्रित हुआ है आपको यहाँ पर चेक दिया जा रहा है दूसरा नाम श्री अजय गुपता होपाल से आपको वेर हाउस के लिए 1.3 करोड इस प्रस्ताव के लिए आपको यहाँ सिक्रित हुआ है